हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम आपको एक ऐसे गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि सालों से वीरान पड़ा हुआ है। फ्रेंड्स, कुलधरा का नाम तो आपने सुना ही होगा। भारत का सबसे रहस्यमयी गांव, जिस गांव के अंदर जाने से आज भी लोगों को डर लगता है। एक ऐसे गांव की कहानी हम आपको बताने वाले हैं जहां आज भी आत्माओं को महसूस किया जाता है। कुलधरा का आखिर क्या रहस्य है? कुलधरा क्यों भारत का श्रापित गांव बोला जाता है? कुलधरा गांव में ऐसी क्या घटना घटी थी जिससे लोगों को रातों रात गांव छोड़कर जाना पड़ा था? तो फ्रेंड्स, आज हम आपको वही बताने जा रहे हैं कि आखिर क्या हुआ था उस गांव में। फ्रेंड्स, कुलधरा गांव जैसलमेर से कुछ 18 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक छोटा सा गांव है। इस गांव में रात्रि के समय इंसानों का जाना बिल्कुल मना है। यहाँ पर एक सरकारी बोर्ड भी लगा हुआ है जिसके ऊपर साफ-साफ लिखा हुआ है कि सूरज ढलने के बाद इस गांव में कोई नहीं जा सकता। कहा जाता है कि आज से सैकड़ों साल पहले पालीवाल ब्राह्मण इस गांव में रहते थे। पालीवाल ब्राह्मण के 600 घर गांव में थे। कुलधरा के आसपास चौरासी गांव और भी थे जहां पर पालीवाल ब्राह्मण रहते थे। कुलधरा के पालीवाल ब्राह्मण काफ़ी मेहनती थे और ये बहुत ज़्यादा बुद्धिमान भी थे। इस गांव के मकान आज भी इस तरीके से बने हुए हैं कि ये गांव गर्मियों में भी अंदर से ठंडे रहते हैं। कहने वाली बात है कि जब ये गांव पालीवाल ब्राह्मण का था और यहाँ पर वह रह रहे थे तो आखिर क्यों वह गांव आज भूतिया गांव बोला जाता है, इसके पीछे क्या कहानी है। फ्रेंड्स, कहा जाता है कि एक बार पालीवाल ब्राह्मण पर वहां के दीवान सालम सिंह की बुरी नज़र पड़ गई। सालम सिंह को एक लड़की पसंद आ गई थी और वह उस लड़की को हर हाल में पाना चाहता था। पालीवाल ब्राह्मण नहीं चाहते थे कि सालम सिंह उनकी बेटी से शादी करे या फिर जोर ज़बरदस्ती करे। अपनी बेटी को बचाने के चक्कर में एक ही रात में यहाँ से घर छोड़कर चले गए थे। एक ही रात में कुलधरा का ये गांव पूरी तरह से खाली हो गया था। जाते जाते पालीवाल इस गांव को कभी न बसने का श्राप देकर गए थे और यही कारण है कि ये श्राप आज तक चलता हुआ नजर आ रहा है। फ्रेंड्स, कुलधरा का ये गांव पालीवाल ब्राह्मणों का गांव था। आपको बता दें कि पालीवालों का इतिहास आप जब जड़ से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये ब्राह्मण बहुत ही बुद्धिमान थे। कुलधरा गांव का निर्माण इन्होंने काफ़ी अच्छी तरह से किया था। यहाँ पर कभी भी पानी और हरियाली की कमी नहीं होती थी। इस गांव में आज भी पानी की कमी नहीं है। धरती के नीचे काफ़ी पानी है। जल को जमा करने की योजना है। ये काफ़ी पहले से ही अपने गांव में लागू कर चुके थे।
कहा जाता है कि कुलधरा के गांव में रात में रुकना इंसानों के लिए खतरे से खाली नहीं होता है। यहाँ पर कई तरह की एक्टिविटीज़ रिकॉर्ड की गई हैं जिन्हें ये साबित होता है कि यहाँ पर आत्माओं का राज है। बेशक आज के समय में अगर हम ऐसी बात करते हैं तो यह अंधविश्वास लगता है, लेकिन यहाँ पर जिस तरीके के वीडियो रिकॉर्ड हुए हैं और जिस तरीके से हरकतें रिकॉर्ड हुई हैं तो उसके बाद हर कोई यह मानता है कि हाँ, निश्चित रूप से आत्माएं हैं। और कुलधरा के गांव में इस तरह की चीज़ें आज भी देखने को मिलती हैं। कुलधरा का यह गांव सालों से खाली पड़ा है और ऐसा बताया जाता है कि पालीवाल ब्राह्मणों के पूर्वजों की आत्माएं यहाँ पर रह रही हैं। जब पालीवाल ब्राह्मण अपने गांव को छोड़कर जा रहे थे तो उन्होंने इस गांव को श्राप दिया था कि ये गांव फिर कभी नहीं बस पाएगा और यहाँ पर अपने पूर्वजों की आत्माओं को रहने के लिए उन्हें बुला लिया था। यही कारण है कि आज भी गांव में इस तरह की चीज़ों को महसूस किया जाता है। रात के समय यहाँ पर खड़ी गाड़ियों के ऊपर पैर या फिर हाथों के निशान बन जाते हैं। इस गांव के घरों में तरह तरह की आवाज़ निकलती हुई रातों को महसूस की जाती हैं। कहा जाता है कि कुलधरा गांव के अंदर एक तालाब भी है और यह तालाब सबसे अधिक डरावना है। यहाँ पर जाने वाले व्यक्ति को आत्महत्या जैसी चीज़ें दिमाग में आने लगती हैं। कई बार इस तालाब के पास में महसूस किया गया है कि दूसरी दुनिया की शक्तियाँ यहाँ पर आ रही हैं और वह आदमी को अपने बस में करती हुई नज़र आती हैं। फ्रेंड्स, ये थे कुछ रहस्य कुलधरा गांव के। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। Thank you.